तो my dear students, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं कि आप लोग एकदम अच्छे से होंगे और मन लगा करके पढ़ाई कर रहे होंगे। तो प्यारे बच्चों, आज हम हिंदी में varnika शुरू करने वाले हैं और varnika का सबसे पहला नंबर चैप्टर है dahi vali magamma। दही वाली मगम्मा एक जबरदस्त कहानी है प्यारे बच्चों, पढ़ करके आपको मजा आ जाएगा, बहुत कुछ सीखने के लिए मिलेगा, सास बहू का नोक झोंक देखने के लिए मिलेगा, किस तरीके से सास बहू में लड़ाई होता है, यानी कुल मिलाकर के कहें तो एक सीरियल टाइप का आपको देखने के लिए मिलेगा जो कि बहुत ही जबरदस्त है। तो चलिए प्यारे बच्चों, जल्दी जल्दी से आप लोग हमारे साथ जुड़ जाइए और आज दही वाली मगम्मा एकदम बेहतरीन तरीके से पढ़ाने वाले हैं। और दही वाली मगम्मा जो ये कहानी है, इस तरीके से हम आपको पढ़ाने का प्रयास करेंगे ताकि ये कहानी एकदम एक फिल्म की तरह आपके दिमाग में छप जाए। समझ गए ना? एक फिल्म की तरह आपके दिमाग में छप जाए और आप जब इस कहानी को याद करें तो इस कहानी का एक एक लाइन, एक एक शब्द प्यारे बच्चों आपके दिमाग में उतर आए। समझ गए ना? इस तरीके से हम आपको इस कहानी को बताने वाले हैं। तो चलिए my dear students, जल्दी जल्दी से आप लोग क्लास को शेयर करिए। आज संपूर्ण यह चैप्टर खत्म करने वाले हैं, एक दिन में एक चैप्टर। तो जितना जल्दी से जल्दी हो सके आप लोग क्लास को ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दीजिए। सभी बच्चे ना जल्दी से क्लास को क्या कर दीजिए, शेयर कर दीजिए जी, ठीक है। जल्दी से जल्दी आप लोग क्लास को शेयर कर दीजिए ताकि क्लास में सारे बच्चे जुड़ जाएं, सभी बच्चे जुड़ जाएं। और जो बच्चे लाइक नहीं किए हैं फटाफट से क्लास को लाइक करिए और अपनी अपनी हाजिरी को पूरा करिए कि हाँ सर हम आप आ चुके हैं क्लास में, ठीक है। आज का ये जो क्लास छोड़ेगा ना, सचमुच में बहुत पछताएगा, क्योंकि आज ये चैप्टर ना पढ़ करके दिल खुश हो जाने वाला है, मजा आ जाने वाला है प्यारे बच्चों। दही वाली मगम्मा। चलिए हम इस चैप्टर का शुरुआत करेंगे, लेकिन उसके पहले बता दें कि जो बच्चे टॉपर बैच में नहीं जुड़े हैं, टॉपर बैच में जरूर जुड़ जाइएगा, क्योंकि अब समय आपके पास बहुत कम है और कम समय में आपको बेहतरीन तैयारी करनी है। और अगर कम समय में बेहतरीन तैयारी करनी है तो इसके लिए आपको ये टॉपर बैच जरूर चाहिए, समझ गए ना। तो इसलिए प्यारे बच्चों आप लोग इस टॉपर बैच का हिस्सा जरूर बने, इस टॉपर बैच में एडमिशन जरूर ले लें ताकि आपको सब कुछ अच्छे तरीके से समझ में आ जाए। दो हेल्पलाइन नंबर दिया गया है, दोनों में से किसी भी नंबर पे कॉल करके आप लोग जानकारी ले सकते हैं। हम प्यारे बच्चों दही वाली मगम्मा शुरू करेंगे, यानी कि दही वाली मगम्मा चैप्टर को शुरू करेंगे। नाम क्या है? दही वाली मंगम्मा। दही वाली मंगम्मा।
एक्चुअल में प्यारे बच्चों, ये जो मंगम्मा है ना, ये जो मंगम्मा है एक बूढ़ी महिला है, ध्यान रखिएगा, ये जो मंगम्मा है ये बूढ़ी महिला है और ये दही बेचने का काम करती है, समझ गए। ये जो मंगम्मा है एक बूढ़ी महिला है और यह दही बेचने का काम करती है, इसलिए इस चैप्टर का नाम पड़ गया दही वाली मगम्मा। समझ गए ना, ध्यान से सुनिएगा, इस चैप्टर का नाम दही वाली मगम्मा ही क्यों पड़ा? क्योंकि इस चैप्टर में मुख्य पात्र के रूप में, मुख्य किरदार के रूप में एक बूढ़ी महिला है जिसका नाम है मंगम्मा और वह दही बेचने का काम करती है, इसलिए इस चैप्टर का नाम पड़ गया है दही वाली मगम्मा। समझ में आया? चलिए, अगर हम प्यारे बच्चों इस चैप्टर की शुरुआत करें तो हम लेखक परिचय नहीं छोड़ सकते हैं। लेखक परिचय, समझ गए ना, लेखक परिचय यानी कि इस चैप्टर के जो लेखक हैं, लेखक परिचय, इस चैप्टर के जो लेखक हैं हम उन्हें नहीं छोड़ सकते हैं, उनको याद करना ही होगा। इस चैप्टर के जो लेखक हैं उनके बिना ये चैप्टर क्या हो जाएगा, अधूरा हो जाएगा, क्योंकि लेखक परिचय से संबंधित प्रश्न तो भाई परीक्षा में पूछे जाते हैं। समझ गए ना, समझ गए सारे बच्चे? चलिए तो प्यारे बच्चों, अगर हम लेखक की बात करें, अच्छा ये वाला किताब किन कि, किनके किनके पास है? ये वाला जो आप बुक देख रहे हैं varnika का, ये varnika बुक किनके किनके पास है प्यारे बच्चों? सभी लोगों के पास है? जल्दी से बताइए। ये varnika का जो किताब है, ये वाला किताब, ये किनके किनके पास है? सारे बच्चों के पास है? जल्दी से एक बार बताएंगे। सभी बच्चों के पास है ये वाला किताब? अगर किताब है तो अच्छी बात है, किताब नहीं है तो और अच्छी बात है, समझ गए ना? क्योंकि प्यारे बच्चों हम एक एक चीज आपको कवर करा देंगे, एक एक चीज आपको हम पढ़ा देंगे, बिल्कुल भी चिंता मत करिएगा। अगर हम इस चैप्टर के लेखक की बात करें तो इस चैप्टर के लेखक का नाम है श्रीनिवास। क्या नाम है? श्रीनिवास, ध्यान रखिएगा। इस चैप्टर के लेखक का नाम है प्यारे बच्चों श्रीनिवास, जिनका पूरा नाम है मास्ती वेंकटेश अय्यर। क्या नाम है? मास्ती वेंकटेश अयंगार, अय्यर नहीं अयंगार। क्या नाम है? ये श्रीनिवास हो गया, ब्रैकेट में हम इनका पूरा नाम लिख देंगे, समझ गए ना? पूरा नाम क्या हो जाएगा? मास्ती वेंकटेश, मास्ती वेंकटेश, वेंकटेश, ध्यान रखिएगा, मास्ती वेंकट, वेंकटेश अयंगार, मास्ती वेंकटेश अयंगार, समझ गए ना? ये प्यारे बच्चों क्या है? इनका पूरा नाम है। इस चैप्टर के लेखक हैं श्रीनिवास और इनका पूरा नाम क्या है जल्दी से बताइए। अरे नहीं भाई, हमारा तबीयत एकदम फर्स्ट क्लास है, ठीक है ना?
जल्दी जल्दी से। मास्ती वेंकटेश अयंगार इस चैप्टर का जो लेखक हैं श्रीनिवास, उनका पूरा नाम है मास्ती वेंकटेश अयंगार। इनका जन्म हुआ था प्यारे बच्चों, ध्यान रखिएगा, अगर इनके जन्म के बारे में बातचीत किया जाए, ये हो गया नाम, समझ गए ना। अब हम बताते हैं जन्म के बारे में। अगर इनके जन्म के बारे में बातचीत किया जाए तो 6 जून अठारह सौ इक्यानवे को इनका जन्म हुआ था। 6 जून अठारह सौ इक्यानवे में क्या हुआ था, इनका जन्म हुआ था। कहां में जन्म हुआ था प्यारे बच्चों? तो कर्नाटक में। कहां में जन्म हुआ था? छह सौ इक्यानवे में कर्नाटक में जन्म हुआ था, कर्नाटक में। आप हमें यह बताइए कि कर्नाटक जो है वो उत्तरी भारत में पड़ता है या दक्षिणी भारत में पड़ता है? जल्दी से बताइए। कर्नाटक जो है वो उत्तरी भारत का हिस्सा है या दक्षिणी भारत का हिस्सा है? आप कहेंगे कि सर कर्नाटक तो साउथ इंडिया में यानी कि दक्षिणी भारत में पड़ता है, ठीक है ना। तो ये बात प्यारे बच्चों ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो जाहिर सी बात है कि जब ये कर्नाटक के थे तो इसलिए इन्हें कन्नड़ साहित्य का लेखक माना जाता है, समझ गए ना। कन्नड़ साहित्य का लेखक इन्हें माना जाता है। इन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार भी मिल, क्या मिल चुका है, समझ गए ना। इन्हें प्यारे बच्चों पुरस्कार की अगर बातचीत करें तो इन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार भी मिल चुका है। साहित्य अकादमी पुरस्कार, साहित्य अकादमी पुरस्कार क्यों मिला था भाई साहित्य अकादमी पुरस्कार, बताइए। साहित्य अकादमी पुरस्कार इनको क्यों मिला था? तो सन्ना कथेगुलु, ध्यान रखिएगा, एक पुस्तक का नाम है इनका सन्ना कथेगुलु, ये एक पुस्तक का नाम है। जब ये पुस्तक लिखे थे ना तो इसी पुस्तक पर इनको मिला था साहित्य अकादमी पुरस्कार, समझ गए। किनको? श्रीनिवास जी को, ठीक है ना। तो अभी तक हम आपको क्या बताए हैं, ये एकदम प्यारे बच्चों आराम आराम से पढ़ाएंगे, बिल्कुल भी हड़बड़ाना नहीं है, हड़बड़ाइएगा सब गड़बड़ा जाएगा, समझ गए ना। इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार भी मिल चुका है, ये बात ध्यान रखिएगा। और साहित्य अकादमी के अलावा ज्ञानपीठ पुरस्कार भी इनको प्राप्त हो चुका है। क्या? ज्ञानपीठ पुरस्कार। तो साहित्य अकादमी पुरस्कार तो मिला ही है, साहित्य अकादमी पुरस्कार के अलावा श्रीनिवास जी को, यानी कि इस चैप्टर के जो लेखक हैं उनको प्यारे बच्चों मिल चुका है क्या? ज्ञानपीठ पुरस्कार। साहित्य अकादमी पुरस्कार इनको मिला था उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में, उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में इनको मिला था साहित्य अकादमी पुरस्कार, समझ गए। जन्म कब हुआ था? अठारह सौ इक्यानवे में। पुरस्कार कब मिला? उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में, समझ में आया। यानी कि जब सत्तर बहत्तर साल के हो गए थे ना, तब जाकर के इनको क्या मिला था? हिंदी साहित्य के क्षेत्र में इनको क्या मिला था? पुरस्कार मिला था।
अच्छा, अगर हम प्यारे बच्चों इस कहानी के बारे में बातचीत करें, अगर हम इस कहानी के बारे में बातचीत करें तो ध्यान रखिएगा, ये जो आपका कहानी है ना, अगर हम इस कहानी के बारे में बातचीत करें तो ये जो आपका कहानी है, ये जो आपका क्या है, कहानी है, मूल कहानी लिख देते हैं, यानी कि जिस कहानी के बारे में हम लोग चर्चा कर रहे हैं वही कहानी हम लोग को पढ़ना भी है। तो ये जो हमारा मूल कहानी है ना, ये कन्नड़ कहानियों का एक किताब है, समझ गए? कन्नड़ कहानियों का एक किताब है नेशनल बुक ट्रस्ट इंडिया। क्या नाम है? National book trust India, national book trust India. यही प्यारे बच्चों कन्नड़ कहानियों का क्या है जी, एक एक किताब है, एक किताब संग्रह है, और वहीं से ये संकलन किया गया है। वहीं से क्या किया गया है? संकलित किया गया है। क्या बता रहे हैं हम? संकलित किया गया है, समझ गए ना? वहीं से संकलित किया गया है। बताइए याद रहेगा कहां से ये किताब, ये जो चैप्टर हम लोग पढ़ रहे हैं ये कहां से लिया गया है? तो ध्यान रखिएगा नेशनल बुक ट्रस्ट इंडिया से संकलित किया गया है। अच्छा, ये जो किताब, ये जो कहानी हम लोग पढ़ रहे हैं ना प्यारे बच्चों, ये एक्चुअल में कन्नड़ भाषा में लिखा हुआ था। ये जो कहानी हम लोग अभी पढ़ेंगे एक्चुअल में ये कहानी कन्नड़ भाषा में लिखा हुआ था, लेकिन इसको हिंदी भाषा में अनुवाद करने वाले व्यक्ति का नाम है बी आर नारायण। समझ गए? हिंदी भाषा में अनुवाद, हिंदी भाषा में अनुवाद करने वाले व्यक्ति का नाम था बी आर नारायण। क्या नाम है? बी आर नारायण। समझ में आया? तो इतना आपको प्यारे बच्चों याद रखना होगा। बताइए क्या आप लोग इतना याद रख लेंगे? हाँ या ना बोलिए जल्दी से। क्या क्या बताए हम आपको? हम आपको बताए कि ये जो चैप्टर अभी हम पढ़ने वाले हैं दही वाली मगम्मा, इस चैप्टर के लेखक कौन है? तो श्रीनिवास जी हैं। इनका पूरा नाम है मास्ती वेंकटेश अयंगार। क्या नाम है? मास्ती वेंकटेश अयंगार, ठीक है ना। उसके बाद इनका जन्म हुआ 6 जून अठारह सौ इक्यानवे को कर्नाटक में। पुरस्कार इनको मिल चुका है साहित्य अकादमी पुरस्कार, जो कि मिला था सन्ना के थेगलू पर, यानी कि एक पुस्तक का नाम है जो कि उन्नीस सौ अड़सठ में प्रकाशित हुआ था। उसके अलावा इनको ज्ञानपीठ पुरस्कार भी प्राप्त हो चुका है। अगर इस कहानी के बारे में बातचीत करें, यानी कि दही वाली मगम्मा कहानी के बारे में बातचीत करें, तो ये कहानी लिया गया है national book trust of India से, समझ गए ना, national book trust of India से। और हिंदी भाषा में अनुवाद करने वाले व्यक्ति का नाम है बी आर नारायण। क्या नाम है? बी आर नारायण। समझ में आया? तो ये प्यारे बच्चों आपका लेखक परिचय हो गया, याद रहेगा ना। ये क्या हो गया? लेखक परिचय हो गया।
अब देखिएगा जरा ध्यान से, तो हम आपको एक एक चीज समझाते हैं। प्यारे बच्चों, ये जो आपका कहानी है दही वाली मगम्मा, ये जो आपका कहानी है दही वाली मगम्मा, इसमें ना एक बुजुर्ग महिला है, समझ गए? इसमें एक बुजुर्ग महिला है प्यारे बच्चों, उस महिला का नाम है, ध्यान रखिएगा, एक बुजुर्ग महिला है, उस महिला का क्या नाम है पता है? एक बुजुर्ग महिला है, उस महिला का नाम है मंगम्मा। जैसे मान लेते हैं कि ये कौन है जी? ये है मंगम्मा। इस महिला का नाम क्या है? इस महिला का नाम है मंगम्मा। इस महिला का क्या नाम है? मंगम्मा। याद रहेगा? सुनिएगा बड़ा ध्यान से, एक एक चीज हम आपको बड़ा प्यार से समझाएंगे आज। इस महिला का नाम है मंगम्मा। इस महिला का एक बेटा है, समझ गए ना? इस महिला का एक बेटा है प्यारे बच्चों, समझ गए? इस महिला का एक बेटा है जिसका नाम है क्या, बताइए तो जल्दी से नाम। प्यारे बच्चों ध्यान रखिएगा, इस महिला का एक बेटा है जिसका नाम है, महिला का बेटा यानी कि मंगम्मा का बेटा हम सिर्फ कर लेते हैं, समझ गए ना? बेटा का नाम यहां पर चर्चा में नहीं दिया गया है आपके पुस्तक में, तो हम सिर्फ कर लेते हैं मंगम्मा का बेटा। क्या कर लेते हैं? मंगम्मा का बेटा। अच्छा, मंगम्मा के बारे में थोड़ा सा हम आपको बता दें कि ये जो मंगम्मा है ना, इसके पति अब इस दुनिया में नहीं रहे, समझ गए? ये जो मंगम्मा है इसके पति अब इस दुनिया में नहीं रहे, समझ गए ना? यानी कि इसके पति का स्वर्गवास हो चुका है। महिला, ये जो मंगम्मा है, मंगम्मा का एक बेटा है, और जाहिर सी बात है कि जब बेटा है तो इसका शादी ब्याह होगा तो एक बहू भी आई होगी, समझ गए ना? तो ये प्यारे बच्चों इसका एक पत्नी भी है, समझ गए? ये एक पत्नी भी है, ध्यान रखिएगा, इसकी एक पत्नी भी है प्यारे बच्चों, ठीक है ना? इसकी एक पत्नी भी है, समझ में आएगा? इसकी एक पत्नी भी है my dear students, ध्यान रखिएगा, इसकी एक पत्नी भी है, यानी कि मंगम्मा की ये बहू है, समझ गए ना? मंगम्मा की बहू। और ये दोनों क्या है जी? ये दोनों क्या है? हस्बैंड वाइफ है, हस्बैंड वाइफ मतलब पति पत्नी है। ये पति है, ये पत्नी है, ठीक है ना? ये प्यारे बच्चों हस्बैंड है और ये कौन है? वाइफ है। समझ में आया? ये पति है और ये पत्नी है। समझ में आ गया सारे बच्चों को? पति का नाम प्यारे बच्चों पुस्तक में नहीं दर्शाया गया है, तो फिर हम अपना मन से कैसे बता दें भाई? पति का नाम किताब में दर्शाया ही नहीं गया है तो हम अपना मन से कैसे बतावें? तो ये मंगम्मा है, ये मंगम्मा का बेटा, ये मंगम्मा की बहू, और ये दोनों का एक प्यारा सा लड़का है, यानी कि मंगम्मा का एक पोता भी है, मंगम्मा का एक छोटा सा पोता भी है, ध्यान रखिएगा।
मंगम्मा का एक बड़ा प्यारा सा छोटा पोता भी है प्यारे बच्चों, ठीक है ना। मंगम्मा का एक छोटा सा पोता भी है। तो यहां पर लिखेंगे हम ये कौन है, तो ये मंगम्मा का पोता है, मंगम्मा का पोता। समझ में आया? ये कौन है? मंगम्मा का पोता है। ये जो मंगम्मा है प्यारे बच्चों, ये दही बेचने वाली है। कौन है? दही बेचने वाली, दही बेचने वाली महिला। समझ में आया? ये जो मंगम्मा है ये दही बेचने वाली महिला है। समझ में आ गया? ये चार आदमी को तो आप लोग समझ गए ना, ये चार आदमी के बारे में सब कुछ याद हो गया। ये मंगम्मा, ये मंगम्मा का बेटा, ये मंगम्मा की क्या बहू यानी कि इसका पत्नी, और ये दोनों का बेटा है यानी कि मंगम्मा का ये पोता हो गया। समझ में आया? चलिए अब अगर हम बात कर लेते हैं प्यारे बच्चों और भी कैरेक्टर के बारे में, तो जरा ध्यान रखिएगा, और भी कैरेक्टर के बारे में हम थोड़ा बातचीत करते हैं। एक गांव का व्यक्ति है प्यारे बच्चों जिसका नाम है रंगप्पा। समझ गए ना, उसको हम बाद में लेंगे, लेकिन हम प्यारे बच्चों ऐसा करते हैं, यहां पर एक घर है, समझ गए ना, एक घर है प्यारे बच्चों, ध्यान रखिएगा, एक घर है और घर अबलूर में स्थित है। कहां में? अबलूर में। और इस घर में रहने वाली एक महिला है, इस घर में रहने वाली एक महिला है। ये जो महिला है प्यारे बच्चों और कोई नहीं बल्कि इस चैप्टर के लेखक की मां है। समझ गए ना, इस चैप्टर के जो लेखक है श्रीनिवास, उनकी कौन है? ये मां है, जो कि इस घर में रहती है। समझ में आया? ये कौन है? अबलूर में रहने वाली महिला यानी कि लेखक की मां। समझ गए ना, लेखक की मां है। लेखक की मां मतलब समझ रहे हैं, यानी इस चैप्टर के जो लिखने वाले हैं ना, उनकी ये माता जी हुए। उनके ये कौन हुए? माता जी हुए। समझ गए? और अब प्यारे बच्चों ध्यान रखिएगा, एक गांव का जुआरी आदमी है। एक गांव का जुआरी मतलब समझते हैं, एक नंबर के जो लफुआ आदमी होता है ना, वो लफुआ आदमी है प्यारे बच्चों, ध्यान रखिएगा। और एक लफुआ आदमी है जिसका नाम है रंगप्पा। क्या नाम है? रगंपा। ये गांव का एक जुआरी आदमी है, लंपट आदमी है। समझ में आया? ये गांव का एक जुआरी आदमी है, एक लंपट आदमी है जिसका नाम है रगंपा। समझ में आया? ये जो लेखक की मां है ना, ये जो लेखक की मां है, ये कहां रहती है? अबलूर में। कहां रहती है प्यारे बच्चों? अबलूर में। ये जो घर है वो कहां है? अबलूर में है। समझ गए ना, अबलूर। और जहां पर मगम्मा रहती है, जहां पर मगम्मा रहती है, इसके गांव का नाम है वेंकटपुर। गांव कौन सा है? वेंकटपुर।
वेंकटपुर, समझ में आया? ये जो वेंकटपुर है ना, ये अबलूर के बगल में ही स्थित है। मतलब बगल में दो गांव है, एक गांव का नाम है अबलूर और अबलूर के बगल में ही है वेंकटपुर, और वेंकटपुर की रहने वाली है मंगम्मा और अबलूर की रहने वाली है लेखक की माँ। समझ गए ना? यानी कि लेखक के जो माता जी हुए वो प्यारे बच्चों अबलूर में रहती हैं, और मंगम्मा, उसका बेटा, उसकी बहू, उसका पोता, ये सब जो है ना कहाँ रहता है? वेंकटपुर में रहता है। समझ में आया? तो वो तो इतना इस कहानी के मुख्य पात्र हैं। बताइए, इतना तो सारे बच्चे को समझ में आ गया होगा। इतना सारे बच्चे को अगर समझ में आ गया तो एक बार बोल दीजिए यस सर। आज सर ये चैप्टर खत्म हो जाएगा, अगर आज नहीं खत्म हुआ तो आज बवाल मचा देंगे। समझ गए ना? आज ये चैप्टर हम खत्म करके रहेंगे, चाहे जैसे भी हो जाए। समझ गए? सारे बच्चे को यहां तक समझ में आ गया ना कॉन्सेप्ट? कौन कौन पात्र हैं? एक मंगम्मा जो कि दही बेचने वाली काम करती है, दही बेचने का काम करती है, और रोज दही जब बेचने जाती है, दही जब बेचने जाती है ना, तो ये प्यारे बच्चों यहां से निकलती है, यहां से निकलती है, तो इसी के घर के आगे से होकर के गुजरती है। यानी कहने का मतलब हुआ कि ये दही बेचने के लिए माथा पर, समझ गए ना, अपने माथा पर तसला ले करके इस तरीके से, प्यारे बच्चों ध्यान रखिएगा, इस तरीके से माथा पर तसला लेकर के, माथा पर ये बर्तन लेकर के और लेखक के घर के आगे से डेली गुजरती है। समझ में आया? लेखक के घर के आगे से डेली गुजरती है, यानी कि ये जो मंगम्मा है यह अबलूर में रहने वाली महिला के घर के आगे से डेली जाती है दही बेचने के। और जब भी यह दही बेचने के लिए जाती है ना, तो चूंकि इन्हीं के दरवाजा के दिया होते हुए जाता है, समझ गए ना, ये लेखक का घर है, ये लेखक की माँ है, तो लेखक के दरवाजा से होते हुए मंगम्मा दही बेचने के लिए जाती है तो डेली आवाज लगा देती है लेखक की माँ को। क्या आवाज लगाती है कि दही चाहिए माँ जी, तो बताइए दे देते हैं। समझ गए ना? ये मंगम्मा डेली जब लेखक के घर के आगे से होकर के जाती है तो आवाज लगा देती है कि माँ जी क्या दही चाहिए, समझ गए? अगर लेना होता है तो ये बाहर आ जाती है और कुछ देर बातचीत भी कर लेती है मंगम्मा से और दही भी ले लेती है। समझ में आया? सारे बच्चे को समझ में आ गया ना? बताइए। हम्म, सारे बच्चे को समझ में आ गया? तो कुल मिलाकर के हमें यह पता चला कि मंगम्मा के परिवार में कुल चार सदस्य हैं, जिसमें एक पहला तो मंगम्मा हो गई, दूसरा उसका बेटा, तीसरा उसकी बहू और चौथा उसका पेत कौन है, पोता। मंगम्मा के परिवार में कितने सदस्य हैं? चार सदस्य हैं। मंगम्मा के परिवार में टोटल चार सदस्य हैं प्यारे बच्चों। और मंगम्मा के बारे में हम आपको बता ही दिए कि मंगम्मा का जो पति है अब इस दुनिया में नहीं रहा। समझ गए ना?
यहां तक सारे बच्चे तो समझ गए होंगे, सबका कॉन्सेप्ट दिमाग में छप गया ना कि मगम्मा कौन है, उसका बेटा कौन है, उसकी बहू कौन है, उसका पोता कौन है, रंगप्पा कौन है, गांव का जुआरी है, इसका चर्चा लास्ट में आएगा। और ये लेखक की मां है। शुरुआत से ही ये मगम्मा और लेखक की मां दोनों का चर्चा आएगा। देखिए बात कुछ ऐसा है प्यारे बच्चों कि मगम्मा जब डेली दही लेकर के, प्रतिदिन दही लेकर के जाती है बेचने के लिए अबलूर के, मतलब अगल बगल के गांव में, यानी कि अबलूर में भी जाती है। और अबलूर में जब जाती है तो लेखक के घर के आगे से होकर के गुजरती है, और लेखक के घर के आगे से गुजरती है तो लेखक की मां उससे दही खरीदती है। और जब डेली दही खरीदती है ना, तो धीरे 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 करके लेखक की मां और ये मगम्मा दोनों में दोस्ती हो जाता है। समझ गए? लेखक की मां और ये मगम्मा दोनों में क्या हो जाता है? दोस्ती हो जाता है। और दोनों कुछ देर प्रतिदिन आपस में बैठ करके बातचीत करती है। समझ गए? जब भी मगम्मा दही बेचने के लिए जाती है तो लौटते समय जरूर एक बार आवाज लगाती है कि माँ जी आज दही चाहिए क्या? अगर दही चाहिए होता है तो ये बर्तन लेकर के आती है, दही ले लेती है और कुछ देर बैठ करके बातचीत भी करती है। कुछ देर बैठ करके बातचीत भी करती है। ये जो मगम्मा है ना, दही बेचती है बारी पर, दही बेचती है बारी पर प्यारे बच्चों, बारी पर दही बेचती है, ठीक है ना, बारी पर दही बेचती है। बारी मतलब समझते हैं, बारी मतलब समझते हैं प्यारे बच्चों? बारी मतलब होता है ना कि जैसे एक आपके घर में अगर दूध आता होगा तो देखते हैं ना कि महीने भर दूध आता है और उसके बाद महीने के अंत में हम लोग जा करके ग्वाला को पैसा दे देते हैं कि लीजिए भाई आपके पास से दूध आ रहा था, इतना हिसाब हुआ, पैसा ले लीजिए। यानी कि महीना लगा होता है प्यारे बच्चों, और उस महीने में जितना भी दूध आता है उसका हिसाब करके पैसा महीने के अंत में दे दिया जाता है, और इसी को हम लोग बारी कहते हैं। अनेक जगह पर अलग अलग नाम से इसे जाना जाता है। कहीं पर कहा जाता है कि दूध का रोजा लगा हुआ है, कहीं पर कहा जाता है कि दूध का उठौना लगा हुआ है, कहीं पर कहा जाता है कि दूध लगा दिया है बगलवा वाला हिस्से, वो जाकर डेली दूध दे देता है। समझ गए? कहीं कहीं पर इनको बारी कहा जाता है। समझ गए ना? तो ये बारी पर दही बेचती है, यानी कि डेली दही लेकर के जाती है और जिसके जिसके घर में देना है उसके घर में दे देती है और महीने के अंत में सबसे पैसा ले लेती है। समझ में आया? तो ये बारी पर दही बेचने का काम करती है। और जब डेली ये दही लेकर के निकलती है, इसके माथा पर ना डेली प्यारे बच्चों दही रहता है। समझ गए? इसके माथा पर डेली दही रहता है, ये हाथ से पकड़े रहती है दही को। समझ में आया? तो डेली इसके माथा पर दही रहता है और दही जब लेकर के जाती है बेचने के लिए, और दही जब बेच करके लौटने लगती है, दही जब बेच करके लौटने लगती है तो डेली लेखक के घर के पास लेखक की मां से बातचीत करती है।
और दो महिला जब आपस में बैठ जाए तो क्या बातचीत हो सकता है आपको पता ही होगा। दो महिला जब आपस में बैठती है ना तो बातचीत करती है कि क्या कहे माँ जी, रात में जोरन, रात में जोरनिया तो दिए लेकिन दहिए नहीं जमा। यही सब ना बातचीत होगा। रात में जोरन तो दिए लेकिन दहिए नहीं जमा। रात में दही जमाने के लिए बर्तन में दूध डाल दिए थे माँ जी, क्या कहे आंख लग गया और बिल्ली आया और पूरा दही गिरा दिया। समझ गए ना? बिल्ली आया और कुल्हड़ में छेद कर दिया, दही नहीं जमा, दूध फट गया। ये सब चर्चा बेचारी ये करती है, अपने अगल बगल का चर्चा करती है। समझ गए ना? तो <clears throat> और थोड़ा बहुत चुगली भी कर लेती है, क्योंकि इसके बिना तो भाई महिलाओं का बातचीत अधूरा रह जाए शायद। समझ गए ना? इसके बिना महिलाओं का बातचीत शायद अधूरा रह जाए। लेकिन प्यारे बच्चों, ये दोनों जब आपस में बातचीत करती है तो बेचारी मंगम्मा अपना दुख सुख बांटती है इनके सामने। समझ गए ना? माजी माजी कहती है, लेखक की माँ को ये मंगम्मा माजी माजी कहती है। समझ गए? एक दिन ऐसा ही हुआ कि मंगम्मा जो है वो दही लेकर के जा रही थी और यहां पर पहुंच करके आवाज लगाई कि माँ जी दही चाहिए क्या? तब तक घर से एक छोटा सा बच्चा निकला। लेखक के घर से एक छोटा सा बच्चा निकला और वो बच्चा भी डेली देखता था मंगम्मा को। तो वो छोटा बच्चा निकल के कहता है कि हाँ हाँ दही चाहिए, दही चाहिए। तो मंगम्मा बोलती है कि ठीक है बेटा, जाओ अपनी माता जी को बुला लाओ, उस महिला को बुला लाओ। समझ गए ना? यानी कि इनको बुलाने के लिए बोला। तो वो छोटा बच्चा क्या बोलता है कि इसे नहीं बुलाएंगे, ऐसे नहीं बुलाएंगे, पहले हथवा पर दही दो जरा सा तब बुलाएंगे। वो हाथ अपना फैला देता है। समझ गए ना? वो अपना हाथ फैला देता है कि पहले दो जरा सा दही तब देंगे। बड़ा प्यार से मंगम्मा अपने दही के भगोने में से दही निकाल करके थोड़ा सा उसके हाथ पर रखती है। वो बच्चा दही खाते हुए चल जाता है इस महिला को बुलाने के लिए। ठीक है, जब बुलाने के लिए जाता है और जब ये महिला आती है तो मंगम्मा कहती है इस महिला से कि बड़ा सोने के जैसा बेटा पैदा किया है वो। समझ गए ना? क्या कहती है कि सोने जैसा बेटा पैदा किया है अम्मा, एकदम सोने जैसा है, कितना प्यारा बोलता है। और भी कुछ कहती है, और मंगम्मा कहती है कि सोने के जैसा बेटा तो है, लेकिन पता नहीं क्या शादी के बाद बदल जाएगा कि नहीं बदलेगा, क्योंकि शादी के बाद तो लोग बदल ही जाते हैं ना। शादी के बाद तो अपनी माता को भूल जाते हैं और अपने बीबी का बात मानना शुरू कर देते हैं। समझ गए? शादी के बाद यानी कि लड़का कहती है मंगम्मा इनको, लेखक की माँ को, कि बस शादी होने की देर है, जैसे ही लड़का बड़ा होगा फिर ये अपना असली रूप दिखा देगा। अभी तो सबको ही लगता है कि हमारी माँ ही सर्वश्रेष्ठ है, लेकिन जैसे ही शादी हो जाता है माँ से ज्यादा बड़ी पत्नी हो जाती है। समझ गए ना?
इसलिए ये बात मंगम्मा बोल रही थी क्योंकि मंगम्मा का भी जो बेटा था ना, कुछ इसी तरीके का बर्ताव कर रहा था मंगम्मा के साथ। समझ गए? मंगम्मा के साथ भी इसी तरीके का बर्ताव कुछ कर रहा था। यहां तक सारे बच्चे को समझ में आया? तो और बेचारी का पति था नहीं, मंगम्मा का पति तो पहले ही स्वर्गवास हो चुका था, पहले ही चल गया था। समझ गए ना? तो हुआ क्या प्यारे बच्चों कि मंगम्मा ऐसे ही डेली बातचीत करती थी, इनको भी बातचीत मतलब करती थी, तो इनको भी अपना ज्ञान देती थी कि देखो भाई, बेटा को थोड़ा कंट्रोल में रखना, शादी के बाद सारे बच्चे बदल जाते हैं, पति के सामने थोड़ा अच्छे से रहना, पति का प्यार हमें नहीं मिला लेकिन हम जानते हैं कि पति का प्यार क्या होता है, पति हमें छोड़ करके चले गए, शायद कुछ दिन और रहते तो हमारा कुछ दिन और निकल जाता। क्योंकि जिसका पति मर जाता है ना प्यारे बच्चों, जिसका पति डेथ हो जाता है, जिसका पति इस दुनिया में नहीं रहता है, उस महिला को पता चलता है कि इस दुनिया में रहना कितना मुश्किल है। समझ गए? जिस महिला का पति इस दुनिया में न रहे उस महिला को पता चलता है कि इस दुनिया में रहना कितना मुश्किल है। समझ गए ना? अभी प्यारे बच्चों हाल फिलहाल की एक घटना हम आपको बता रहे हैं। हमारे देश में जम्मू कश्मीर में एक डीएसपी शहीद हो गए हैं बॉर्डर पर। समझ गए? इधर दो दिन पहले की घटना हम आपको बता रहे हैं। हमारे देश के एक अच्छे रैंकर थे, डीएसपी रैंक के थे, वो बेचारे शहीद हो गए। उनके साथ दो तीन पुलिस वाले और शहीद हो गए, लेकिन चर्चा हो रही है तो सिर्फ उस डीएसपी की। हुआ था क्या कि कुछ दिन पहले, मुश्किल से दो तीन महीना पहले उस डीएसपी का शादी हुआ था। तीन चार महीना या पांच छह महीना पहले वो डीएसपी अपने जिंदगी भर की कमाई से घर बना रहा था। घर बनाने में जाहिर सी बात है कि भाई किसी का जिंदगी भर का कमाई लग जाता है, क्योंकि घर एक सपना होता है जिसे लोग बड़े प्यार से संजो करके बनाते हैं। तो वो डीएसपी जो जम्मू कश्मीर में तैनात था वो एक घर बना रहा था और अभी एक महीने के बाद ही उसका गृह प्रवेश होने वाला था, यानी कि घर का उद्घाटन होने वाला था। समझ गए ना? हुआ क्या प्यारे बच्चों की आतंकवादी हमला हुआ और उस डीएसपी के पेट में गोली लगा। और उस डीएसपी का शादी भी हुआ था एक महीना, मतलब चार पांच महीना पहले, और उनतीस दिन का एक बेटा था। कितना दिन का? मात्र उनतीस दिन का, यानी कि उसकी पत्नी उनतीस दिन पहले एक बेटे को जन्म दी थी। लड़ते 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 उसकी पेट में गोली लग गया और जब पेट में गोली लगा तो ऐसे जगह पर जाकर के गोली लगा जहां पर कि उसे ट्रेस नहीं किया जा सकता था। बड़ा मुश्किल से ट्रेस किया गया, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी थी, उसके शरीर से बहुत ज्यादा खून बह चुका था। तब जाकर के उसे ट्रेस किया गया, हेलीकॉप्टर में उसे बिठाया गया, हॉस्पिटल ले जाया गया। लेकिन तब तक उस डीएसपी को, उस व्यक्ति को आभास हो चुका था कि अब हम नहीं बचने वाले हैं। तो वो उसी समय अपनी पत्नी को फोन करता है। वो डीएसपी अपनी अंतिम अवस्था में है और पत्नी को फोन किया, वीडियो कॉल किया और वीडियो कॉल करके कहता है कि हमें गोली लग चुका है, शायद हम नहीं बचेंगे, अच्छे से रहना और बेटे का ख्याल रखना। इतना कह करके बेचारा दम तोड़ देता है, इतना कह करके बेचारा दम तोड़ देता है। इतना दर्दनाक घटना है प्यारे बच्चों, जब हम पहली बार सुने हमारे आंखों से पानी निकल गया, हमारे आंखों से आंसू निकल गया। समझ गए ना, इतना ये दर्दनाक घटना घटा हमारे देश में, समझ गए ना। तो हम नहीं चाहते हैं और न भगवान से ये प्रार्थना करते हैं कि दुश्मन को भी ऐसी मौत न दे, किसी महिला के जीवन में इतना दुख न दे कि शादी के कुछ दिन बाद ही उसका पति चला जाए। समझ गए ना। तो ये मंगम्मा उसी में से थी, शादी के बाद ही इसका पति चला गया था और बेचारी को बहुत ज्यादा तकलीफ था, बहुत ज्यादा दुख था, बहुत ज्यादा तकलीफ था, और यही ज्ञान उसको समय समय पर देती रहती थी। ठीक है, दुख और ज्यादा बढ़ जाता है कि दुनिया में पति भी नहीं है और बेटा भी नहीं लगाता है, बेटा भी रहता है अपनी पत्नी के बात में। समझ गए ना, दुख तब और ज्यादा बढ़ जाता है। ये जो मंगम्मा है ना, ये जो मंगम्मा है, ये इससे यानी कि लेखक की मां से बोलती है कि क्या कहे मां जी, जब से बेटा का शादी किए हैं तब से वो हमें लगाता ही नहीं है, वो अपनी पत्नी के पीछे ही पागल रहता है। उसकी पत्नी जो सुंदर है तो वो अपनी पत्नी के पीछे ही पागल रहता है, जो पत्नी कहती है वही सुनता है। पत्नी कहती है कि हमको नहीं खाना दो तो वो नहीं खाना देगा, यानी कि पत्नी के बात में ही रहती है। लगता है कि उसकी पत्नी ने उस पर कोई जादू टोना कर दिया है। क्या कर दिया है? कोई टोटका कर दिया है। गांव घर में देखते हैं ना, कहता है कि जादू टोना टोटका, समझ गए ना, ये सब किया जाता है। तो ये मंगम्मा कहती है कि देखिए हमारा बेटा हमसे पता नहीं क्यों नाराज रहता है, वो अपनी पत्नी के बस में हो गया है, पत्नी जो कहती है वही सुनता है, पत्नी अगर नहीं कहती है तो नहीं सुनता है, पत्नी कहे कि दिन है तो वो भी कहता है कि हाँ भाई दिन है, पत्नी कहे कि रात है तो वो भी कहता है कि हाँ भाई रात है, और वो हमें बिल्कुल भी नहीं मानता है। समझ गए ना, ये कौन कह रहा है? तो ये प्यारे बच्चों मंगम्मा जो है, ध्यान रखिएगा, ये जो मंगम्मा है ये बातचीत कर रही है किससे? ये बातचीत कर रही है प्यारे बच्चों, किससे बातचीत कर रही है? ये लेखक की मां से बातचीत कर रही है। समझ गए ना, ये किससे बातचीत कर रही है? तो लेखक की मां से बातचीत कर रही है। समझ में आया ना? ये लेखक की मां से दोनों आपस में बातचीत कर रही है कि लगता है कि क्या लगता है कि हमारा बेटा हमें नहीं मानेगा। बात कुछ ऐसा है प्यारे बच्चों, जरा ध्यान से समझिएगा ठीक है ना। कुल मिलाकर के ये कह सकते हैं कि मंगम्मा के परिवार में क्या है, आपसी कलह है। मंगम्मा के परिवार में आपसी कलह बहुत जोर से भरा हुआ है, समझ गए ना। यानी कि उसके परिवार के बीच एकता नहीं है। एकता क्यों नहीं है? क्योंकि पत्नी जो है ना, पत्नी जो है वो नारुष्ट रहती है। किससे? मंगम्मा से। ध्यान रखिएगा, पत्नी जो है यानी कि उनका ये मंगम्मा का जो बहू है ना, ये बहू और सास में लड़ाई रहता है, सास बहू वाला लड़ाई, समझ गए? कौन सा लड़ाई? सास बहू वाला लड़ाई, समझ में आया? ये दोनों के बीच में लड़ाई रहता है। किस बात को लेकर के पता है? अधिकार को लेकर के। अधिकार, समझ गए ना, कि गांव की घर के मालकिन कौन रहेगी। ये कहती है कि देखो भाई हम अभी तक जीवित हैं तो हम रहेंगे। ये कहती है कि नहीं, अब हम इस घर में आ गए हैं तो मालकिन हम रहेंगे। और पता नहीं क्यों आजकल की सत्तर प्रतिशत महिलाओं को ऐसा ही लगता है कि हम जिस घर में चले गए उस घर की मालकिन हम हैं। लेकिन मालकिन बनना कितना कष्ट काम है ये उसे बेचारी को पता नहीं होता है। अगर पैसा कमाना है ना तब पता चलता है कि कितना मुश्किल काम है मालकिन बनना, समझ गए ना। मालकिन कोई ऐसे ही नहीं हो जाता है, उसके लिए बहुत कुछ त्याग करना पड़ता है, समझ गए ना। और मां का प्यार तो प्यारे बच्चों मत पूछिए, मां का प्यार दुनिया में अनमोल है। मां अपने बेटे को बहुत प्यार करती है, मां अपने बेटे को बहुत प्यार करती है। मां के बारे में जितना शब्द कहा जाए वो सब कम पड़ जाएगा प्यारे बच्चों, ठीक है ना। मां दुनिया की वो अनमोल रतन है जो अपने बच्चे के मुंह से मां शब्द सुनने के लिए नौ महीना अपने गर्भ में अपने बच्चे को रखती है। नौ महीना गर्भ में अपने बच्चे को रखती है, बच्चा अंदर पेट से ही लात मारता है, सारा दर्द सहती है, समझ गए ना। बच्चे को जन्म देती है पूरा दुख सह करके, बच्चे को लालन पालन करती है, पोसती है, पालती है। और जब पहली बार वो बच्चा अपने मुंह से मां शब्द निकालता है ना, तो मां का हृदय विह्वल हो उठता है। लगता है कि मानो दुनिया का, संसार का, ब्रह्मांड का सारा सुख मां को मिल गया हो, इस प्रकार से लगता है, समझ गए ना। तो बस अपने बच्चे के मुंह से मां शब्द सुनने के लिए मां इतना पीड़ा, इतना कष्ट उठाती है। एक मां अगर चार पांच बच्चे भी है ना तो उनका बड़े आराम से भरण पोषण कर लेती है, लेकिन चार पांच बच्चे मिल करके एक मां का भरण पोषण नहीं कर सकता है। आज का दुनिया ऐसा है प्यारे बच्चों, ठीक है ना। आज का दुनिया ऐसा है कि एक मां चार पांच बेटे को पाल पोस करके बड़ा कर देती है, लेकिन जब बड़े हो जाते हैं बच्चे तो चार पांच बच्चे मिल करके ना एक मां का भरण पोषण नहीं कर सकते हैं, उनको अलग कर देता है, वृद्धाश्रम में छोड़ देता है, समझ गए ना। और यही दुख है किसके साथ? मंगम्मा के साथ, कि बेचारे बेटा को तो पाल पोस करके बड़ा कर दी है और ऊपर से क्या हुआ, ऊपर से।
उसको लगाती भी नहीं है। समझ गए ना? यही सब हुआ। तो अधिकार को लेकर के सास बहू के बीच में लड़ाई है। ये कहती है कि भाई घर का मालकिन हम हैं, जो तुम्हारा पति है उसका भी हम माँ है, तो जाहिर सी बात है ना, उसका भी हम माँ है तो जाहिर सी बात है ना कि भाई हम घर का मालकिन है। लेकिन ये कहती है कि नहीं, मालकिन हम हैं, दही बेच करके जितना पैसा लाती हो वो सब पैसा तुम हमको दो। कौन कहती है? उसकी बहू। मंगम्मा की बहू कहती है, मंगम्मा की बहू कहती है कि दही बेच करके तुम जो पैसा लाती हो वो सब पैसा हमारे पास हवाले कर दो। लेकिन मंगम्मा का एक शौक है, मंगम्मा का शौक ये है प्यारे बच्चों, ध्यान से सुनिएगा, हम कहानी के जैसा कह रहे हैं। मंगम्मा का ये शौक है कि हमारा पति तो चला गया जवान में ही, जवानी में ही हमारा पति चला गया, जवानी में ही हमारा पति मर गया, समझ गए ना। बेचारी को एक शौक है कि हम मखमल का ब्लाउज पहने, समझ गए ना। इस मंगम्मा को शौक है कि हम दही बेच करके कुछ पैसा जमा करें और पैसा जमा करके मखमल का एक ब्लाउज पहने, बस यही इसका शौक है। ये बस चाह रही है ना कि हम बस मखमल का एक ब्लाउज पहने, समझ गए। और इसलिए ये पाई पाई करके पैसे जोड़ रही है। और मखमल का दाम प्यारे बच्चों लगभग सात आठ रुपया है, समझ गए, सात आठ रुपया, शायद उस समय सात आठ रुपया ज्यादा होता होगा जी। तो ये मंगम्मा ना लेखक की मां से पूछती भी है कि मां जी आप मखमल का ही ब्लाउज पहनते हैं ना, कितना में मिलता है? तो ये बोलती है कि सात आठ रुपया में। तो ये बोलती है कि हमें भी बहुत शौक है, घर वाला तो जवानी में ही छोड़ करके चला गया, स्वर्ग सिधार गया, एक कपड़ा भी आज तक हम अच्छे से नहीं पहने हैं, लेकिन हमें शौक है कि एक मखमल का कपड़ा पहने, एक मखमल का ब्लाउज पहने। एक माँ का शौक होता है प्यारे बच्चों, समझ गए ना। प्रत्येक महिला का शौक होता है कि हमारे पास ढेर सारा वस्त्र हो, ढेर सारा आभूषण हो, सब कुछ हो। एक माँ का शौक होता है, एक महिला का शौक होता है कि हमारे पास अच्छे अच्छे कपड़े हों। और कहीं ना कहीं उसी प्रकार का शौक भी मंगम्मा को भी है कि चलो जवानी पूरा, बचपन पूरा पार कर गया, जवानी पूरा पार कर गया, दुखी दुख हुआ, कम से कम बुढ़ापा अवस्था में तो एक मखमल का ब्लाउज हम पहन ले। और इसलिए ये पाई पाई पैसे जोड़ती है, कमाती है, दही बेचती है। जिस उम्र में इसे आराम करना चाहिए उस उम्र में दही बेचती है, समझ गए ना। और ये जो पैसा कमाती है, मेहनत करती है, उसकी बहू चाहती है, उसकी पुतोहू चाहती है कि हम उस सब पैसा ले लें, समझ गए ना, उस सब पैसा ही ला करके हमको दे दे। बताइए बहू कहीं से भी उचित है? नहीं ना। इस सब पैसा चाहती है कि सब हम ले लें, समझ गए। तो इसलिए दोनों के बीच में ना अधिकार को लेकर के विवाद है, अधिकार को लेकर के विवाद है, समझ गए।
और जब उसकी पत्नी से लड़ाई है तो बेटवा कहता है कि तो हमरो से लड़ाई है। यानी कि पत्नी बेटा का जो बेटा है ना, इसका जो बेटा है वो पत्नी के बात मानता है, अपना माई के बात नहीं मानता है। अपना बेटा है, अपना बेटा है और अपना माई के बात नहीं मानता है, उसको अलग रखता है, समझ गए ना, उससे कोई मतलब नहीं रखता है, अपना पत्नी के बात मानता है, समझ गए। और इस बात का इसे सबसे ज्यादा तकलीफ है, सबसे ज्यादा इसे दुख है। मंगम्मा को बोला भी गांव के एक दो लोग कि देखो भाई, तुम्हारे बेटे पर ना उसकी पत्नी ने जादू टोना कर दी है, कोई टोटका कर दी है, ऐसा करो कि तुम भी कोई टोटका कर दो कि तुम्हारा बेटा फिर तुम्हारे पास आ जाए, अपने पत्नी के चंगुल से निकल जाए, अपने पत्नी के बस में से निकल जाए, समझ गए ना। इस प्रकार का प्यारे बच्चों बातचीत होते रहता है, समझ गए। एक दिन कुछ ऐसा हुआ, एक दिन कुछ ऐसा हुआ कि ये जो महिला है अपने बेटे को, ये जो महिला है यानी कि जो मंगम्मा की बहू है, अपने बेटे को यानी कि मंगम्मा के पोता को, जाहिर सी बात है कि कोई भी माँ अपने बेटे को मारती है, कुछ गलती करती है तो मारती है, तो ये भी अपने एक दिन बेटे को ना खूब मार मारी, बहुत, समझ गए ना, बहुत मार मारी, समझ गए ना। ध्यान रखिएगा, ध्यान रखिएगा, ये जो महिला है यानी कि मंगम्मा की जो बहू है, अपने पोते को, अपने बेटे को, यानी इस महिला ने अपने बेटे को एक दिन बहुत मार मारी, बहुत मार, मामूली सी गलती पर, कुछ भी गलती नहीं था, समझ गए ना। कोई बात हुआ होगा जी, कोई बात हुआ होगा जिस पर भर दम पिटाई कर दी अपने बेटे को। कोई मां अपने बेटे को इस प्रकार से मारती है क्या? है? बहुत ज्यादा मारी। ये बेचारी दही बेच करके आ रही थी, देखी कि हमारी जो बहू है वो हमारे पोते को पीट रही है, तो इसको आ गया गुस्सा मंगम्मा को, और ये बोलती है गुस्से में कि क्यों रे राक्षसी, ये मंगम्मा बोलती है इसको, अपने बहू को, कि क्यों रे राक्षसी, तुमको पता नहीं चलता है एक छोटे से बच्चे को इतना मार रही हो, जानवर उनवर हो, राक्षसी हो, इतना कोई मारता है भला, बताओ क्यों मार रही हो हमारे पोते को, क्यों मार रही है हमारे पोते को। जाहिर सी बात है कि कोई भी दादी का अपने पोते से प्यार होता है, दादी का अपने पोते से प्यार होता है। तो ये क्या बोलती है कि हमारा बेटा है, हम उसको मारे चाहे पीटे, तुमको कहला भार पड़ रहा है, हैं? तुम जाओ जहां पर जाती हो जहां, मतलब ये अपनी सास को डांट करके वहां से भगा दी। सास बोलती है कि रुको, तुम्हारा जो पति है ना वो हमारा बेटा है, तुम्हारा घर वाला हमारा बेटा है, वो आता है तो हम शिकायत करते हैं। बाद में जब उसका बेटा आया तो ये मंगम्मा अपने बेटे से बोली कि देखो बेटा, आज एक मामूली सी बात पर बहू ने पोते को भरदम पिटाई की है, ये बिल्कुल गलत बात है, ये छोटा सा बच्चा है, उतना उतना मार खाएगा तो उसका शरीर का क्या होगा। ये सोच रही थी मंगम्मा कि बेटे को शिकायत करेंगे तो बेटा अपनी पत्नी को डांटेगा और डांटेगा तो आज के बाद नहीं मारेगी। लेकिन उल्टा हुआ।
ये क्या बोलता है, उसका बेटा क्या बोला कि माँ जी तुमको इससे क्या फर्क पड़ता है, वो अपने बेटे को मार रही है, मारने दो, तुम अपना आराम से रहो। सोचिए, तुम अपना आराम से रहो और अगर ज्यादा दिक्कत होता है तो तुम अलग हो जाओ। समझ रहे हैं? अगर ज्यादा दिक्कत होता है तो तुम अपना चूल्हा चौका अलग कर लो। समझ गए ना? मतलब बेटे से उम्मीद लगा करके बैठी थी कि आएगा तो हम उसको शिकायत करेंगे, वो अपनी पत्नी को डांटेगी, लेकिन उल्टा हो गया। वो बच्चा बेटा ही उल्टा बोल दिया कि तुम अपना अलग रहो। समझ गए ना? तब मंगम्मा बोलती है कि या तो घर में ये रहेगी या तो हम रहेंगे, यानी कि अब इस घर में या तो हम रहेंगे या ती, या तो हमारी बहू रहेगी, दोनों में से कोई एक रहेगी। बेटा को बोलिए, तब बेटा क्या बोलता है कि तो ऐसा करो माँ जी, तुम ही बाहर चले जाओ, बहू तो इसी घर में रहेगी। सोचिए, जो माँ जन्म दी, पाल पोस करके बड़ा की, सब कुछ कर दी, आज वही बेटा कह रहा है कि हमारी पत्नी जो दस दिन <laughs> जो दो चार साल पहले घर में आई है वो घर में रहेगी और माँ जी तुम अलग हो जाओ। ऐसा ऐसा बेटा को ना चुल्लू भर पानी में डूब मरना चाहिए, धिक्कार है। समझ गए ना? ये महिला जब बोलती है कि बेटे को, पोते को मारा है, तो उल्टा इसी को क्या कर दिया, बोलती है कि तो तुम घर से बाहर चले जाओ। लानत है ऐसे औलाद पर। समझ गए ना? ये प्यारे बच्चों क्या कर दी, इसको बोल दी कि तुम अलग चल जाओ। अब बेचारी ये स्वाभिमानी महिला थी, बोली कि ठीक है हम आधे से अलग हो जाते हैं, हम आधे से अलग हो जाते हैं। समझ गए ना? और इसका चूल्हा चौका अलग हो गया। ये बेचारी लड़ाई झगड़ा हो गया, दही बेचने के लिए बाहर चली गई। जब दही बेच करके आई तो देखी कि हमारा चूल्हा चौका बर्तन सब अलग कर दी है। कौन? पुतोहू। और ये जो बहू है ना, वो चूल्हा चौका सब अलग कर दी है और बेचारी आज से ये अलग हो गई। अलग हो गई यानी कि अब इसका खाना अलग, मंगम्मा का खाना अलग बनने लगा। और नजम्मा, ये नजम्मा है, मंगम्मा की बहू का नाम था नजम्मा। क्या नाम था? नजम्मा। तो मंगम्मा का खाना अलग बनने लगा और नजम्मा का खाना अलग बनने लगा, मतलब दोनों अलग अलग हो गए। समझ गए ना? दोनों क्या हो गए? अलग अलग हो गए। यहां तक सारे बच्चे को समझ में आया? हम्म, सारे बच्चे को समझ में आ गया? जल्दी से बोलिए। तो यहां तक सारे बच्चे को समझ में आ गया होगा, समझ गए ना? हम्म, ठीक है, यहां तक सारे बच्चे समझ गए ना? यहां तक किसी बच्चे को समझ में आया? अब यहां पर प्यारे बच्चों पहला पार्ट इस चैप्टर का क्या होता है, कहा खत्म होता है कि दोनों अब अलग अलग हो गई है और दोनों अब अलग अलग होकर के किसी भी तरीके से गुजारा कर रही है। समझ गए?
वही हुआ प्यारे बच्चों, कुछ दिन बेचारी ये दही बेची और कुछ दिन दही बेचने के बाद जब पैसा जमा हुआ, जब पैसा जमा हुआ तो ये एक मखमल का ब्लाउज सिलवा ली। समझ गए ना, एक मखमल का ब्लाउज सात आठ रुपये में सिलवा ली, क्योंकि कहानी पहले का है ना, उस समय सात आठ रुपये का वैल्यू था। ये मखमल का ब्लाउज पहन करके जब बाहर निकलती है तो उसकी जो बहू है वो देखी, समझ गए ना, बहू देखती है अपने सास को कि अरे ये तो मखमल का ब्लाउज पहन ले है। तो ये क्या बोलती है कि बुढ़ारी में मखमल के ब्लाउज पहनती हो। समझ गए ना, क्या बोली कि बुजुर्ग अवस्था आ गया, यानी कि बुढ़ारी आ गया, अब बूढ़ी हो गई और अब मखमल की ब्लाउज पहनती हो। समझ गए ना। और वो भी गांव के तीन चार लोग के सामने बोल दी। गांव के तीन चार लोग के सामने उसकी बहू ने उसका उज्जत हटा ली। बोली क्या कि बूढ़ी हो गई हो और मखमल की ब्लाउज पहनती हो, अरे हम अभी जवान है, अभी हम पहनते, हमको तो शादी में कुछ नहीं दिए थे, हमको तो शादी में कोई कपड़ा नहीं दिए थे और अपने घड़ी मखमल के ब्लाउज पहन रहे हैं। समझ गए ना, ये बात बोली। तो ये बात बोलने पर गांव के जो तीन चार लोग थे ना वो हंस पड़े। बड़ा खराब लगा मंगम्मा को कि इस प्रकार से गांव के सामने बेइज्जती करना अच्छी बात नहीं है। अरे हमारा शौक था, पहन ही लिए तो क्या हो गया। और जहां तक शादी का बात है, ये बोल रही है कि हमारी शादी में कुछ नहीं दिए हैं, तो मंगम्मा कहती है कि नहीं दिए हैं, ये जो सोना का कर्णफूल है, जो झुमका है, कनवाली है और पता नहीं क्या क्या है, ये सब कौन दिया है, कान की जंजीर है, कंठी तगड़ी है, ये सब कौन दिया था, हम ही तो दिए थे। तो ये जब बात मंगम्मा बोलती है कि शादी में ये सब तुमको हम नहीं दिए थे, तब क्या हुआ पता है, तब ये बोलता है बेटा, धिक्कार है इस बेटे पर, इसको तो मन करता है ना कि खूब भरदम पीटे हम। ये क्या बोलता है कि माँ जी वो सब बात मत बोलो कि शादी में हम ये दिए थे वो दिए थे, अगर दिए थे तो ले लीजिए अपना, हमको नहीं चाहिए वैसा, हम उसके बिना मरे नहीं जा रहे हैं, कहिए तो हम ला करके रख देते हैं टोटल गहना आपके पास, लीजिए अपना गहना, आप गहनों पहन करके घूमिए आप। समझ गए ना, हाय रे बेटा, समझ गए ना। तो ये बेटा प्यारे बच्चों अपनी माँ को क्या बोलता है कि उस प्रकार का बात मत बोलिए, अगर चाहिए तो मैं तुम्हें पूरा जेवर ला करके दे देता हूं, मैं तुम्हें पूरा जेवर ला करके दे देता हूं। समझ गए ना। और क्या बोलती है कि हमारा, और ये बेटा क्या बोलता है कि हमारा तो जन्म ही बेकार हो गया कि हम इस जन्म में तुम्हारा बेटा बन गए। सोचिए ये बेटा होता है, समझ गए ना, ऐसा भी बेटा होता है कि अपनी माँ को बोलता है कि यह जन्म हमारा बेकार हो गया कि इस जन्म में हम तुम्हारी बेटा बन गए। समझ रहे हैं बात को।
बड़ा अफसोस का बात है जी। मंगम्मा बेचारी चुपचाप सहन कर लेती है बातों को और दही बेचने के लिए चली जाती है। उसको लगा कि बहस करने से कोई फायदा है नहीं, वो बेचारी चुपचाप बहस करे बिना चली जाती है। समझ गए ना। अब हो गया सास बहू में और ज्यादा नोक झोंक, समझ गए ना, और ज्यादा झगड़ा हो गया जब ये मखमल का ब्लाउज बेचारी पहन ली तो, समझ गए। अब जब नोक झोंक हो गया तो मंगम्मा तो अब अलग रहने लगी ही थी। गांव के सब लोगों को पता चल गया था कि मंगम्मा अब अलग हो गई है भाई, मंगम्मा अलग हो गई है, समझ गए। मंगम्मा के पास कुछ पैसा था, मंगम्मा के पास कुछ पैसा था। इसको डर था कि हम अकेले हो गए हैं, गांव में से होकर के जाते हैं, कहीं कोई ये पैसा छीन न ले। होगा बेचारी के पास दस बीस रुपया, और कितना होगा जी, ठीक है ना। बड़ा मुश्किल से तो एगो सात आठ रुपया में कपड़ा खरीदी है, मखमल का ब्लाउज खरीदी है, और कुछ और पैसा होगा। तो ये जो मंगम्मा है ना, वो सोचती है कि क्यों ना भाई हम इस पैसे को कहीं रख दें, किसी को दे दें रखने के लिए। क्यों ऐसा सोचती है? क्योंकि गांव का ही एक जुआरी लड़का है जिसका नाम है रगंपा। ये लड़का जब इसको पता चला, इस रगंपा को पता चला, ये जुआरी लड़का जुआ खेलता था, जब इसको पता चला कि मंगम्मा अब अकेली हो गई है अपने बहू बेटे से, तो ये रगंपा इसके पीछे पड़ गया। ये रगंपा इसके पीछे पड़ गया और पीछे पड़ गया। जब वो दही बेचने के लिए जाती थी तो इसके पीछे पीछे ही चल जाता था और कहता था कि मंगम्मा सुनो ना, पैसा दो ना, पैसा कुछ दो ना, पैसा का बड़ा जरूरी है, कुछ लौटा भी देंगे। एक तो पैसा के नियत से इसके पीछे पीछे जाता था और दूसरा इसका गलत इंटेंशन भी था। दूसरा ये गलत इंटेंशन था। इंटेंशन ऐसा था कि एक दिन मंगम्मा जा रही थी दही बेचने के लिए, जबरदस्ती रगंपा इस मंगम्मा का हाथ पकड़ लिया। समझ गए ना, मंगम्मा का हाथ जबरदस्ती रगंपा पकड़ लिया और एक जगह बैठा लिया। समझ गए। मंगम्मा बहुत डहरी गई, सहमी गई कि जे भाई कैसे गांव का एक अनजान आदमी हमारा हाथ पकड़ लिया। मंगम्मा इसको कहती है कि ऐसे तो हाथ हमारा आज तक हमारा पति नहीं पकड़ा था और तुम कैसे पकड़ लिए। समझ गए ना, इस तरीके से जैसे तुम हाथ पकड़े हो हमारा, जैसे तुम हाथ पकड़े हो उस पर, उस तरीके से तो आज तक हमारा पति भी हाथ नहीं पकड़ा था, तुम कैसे हाथ पकड़ लिए। लेकिन फिर भी बेचारी डरी हुई है कि गांव का आवारा लड़का है भाई, कुछ भी कर देगा। बेचारी चुपचाप इसका बात मानती है और जब ये पैसा मांगता है तो बोलती है कि हमारे पास पैसा कहां से आया, हमारे पास कहां है पैसा। समझ गए ना।
ठीक कहा जा रहा है इतना। तो ये उससे ना पैसा ठगना चाहता था। रगम्पा जो है वो मगम्मा से पूरा पैसा ठग लेना चाहता था कि मगम्मा के पास जो पैसा है ना वो हम क्या पैसा ठग लें, समझ गए। इसको पता चल गया था कि इसका बहू बेटा कोई मानता नहीं है, अगर हम इसको कुछ करेंगे भी तो बहू बेटा कोई आएगा नहीं, तो इसलिए वो इसको गलत नीयत से देख रहा था। मगम्मा कहती है कि अगर हमारे जगह पर कोई और दूसरी महिला होती तो शायद इसके बातों में आ जाती। अगर हमारे जगह पर कोई दूसरी महिला होती तो शायद इसके बातों में आ जाती, लेकिन हमें क्या, समझ गए ना, हम तो दही बेचने वाले लोग हैं, समझ गए ना। जब हमारा पति ही जवानी में हमें छोड़ करके चला गया तो फिर दूसरा कोई और कौन सहारा देगा, समझ गए। तो ये जब पैसा मांगता है ना तो पैसा ये नहीं देती है, और ये डेली पीछा करना शुरू कर देता है मगम्मा का, डेली पीछा करना शुरू कर देता है और डेली वही बात कहता है। एक बीच में अमराई का कुआं पड़ता है, अमराई का कुआं पड़ता है बीच में, उस कुएं के पास जाकर के डेली इसको पकड़ लेता है, कहता है कि मगम्मा पैसा दो ना, पैसा का काम है, तुमको हम लौटा देंगे। और मगम्मा डेली कहती है कि हमारे पास पैसा कहां से आएगा। और उस समय मगम्मा के पास ना कुछ पैसा रहता है, तो मगम्मा को डर लग जाता है कि कहीं पैसा हमारा छीन न ले, कहीं पैसा हमारा छीन न ले, कहीं जबर जोर जबरदस्ती करके ये छीन न ले। तो इसलिए ये जो मगम्मा है ना कुछ पैसे लेकर के जाती है लेखक की माँ के पास और कहती है कि माँ जी हमारे पास कुछ पैसा है, आप रख लीजिए ना, जब जरूरत होगा तो हम मांगेंगे, हमें डर है कि हमारा पैसा ये कोई छीन लेगा, समझ गए। तो मगम्मा अपनी पैसा लेकर के लेखक की माँ को देना चाहती है कि आप अपने पास रखिए, लेकिन लेखक की माँ कहती है कि हम अपने घर वाला से पूछ लेंगे तब ना, घर वाला अगर कहेगा कि काहे पैसा ले लिए भाई तुम, तो दिक्कत ना हो जाएगा, तो हम अपने घर वाला से पूछ करके बताएंगे, यानी कि अपने पति से पूछ करके बताएंगे, ठीक है। फिर अगला दिन वैसा ही हुआ, फिर अगला दिन वैसा ही हुआ, ये इसका पीछा किया पैसा के लिए, हाथ पकड़ लिया इसे उसे, समझ गए ना। तो फिर ये जाती है मगम्मा लेखक की माँ के पास और बोलती है कि मगम्मा, सॉरी मगम्मा जाती है लेखक की माँ के पास और बोलती है माँ जी पैसा ले लो, माँ जी रख लो पैसा, हमसे पैसा कोई छीन लेगा, मैं तुम मैं आपसे विनती करता हूँ ये पैसा रख लो क्योंकि हमसे कोई पैसा छीन लेगा, समझ गए ना। मुझे बड़ मुझे बहुत डर लगता है माँ जी, ये पैसा आप रख लो, समझ गए ना। तो इस प्रकार का कुछ बात था प्यारे बच्चों, ध्यान रखिएगा, समझ गए। इस प्रकार का कुछ बात था, इस बात को ना आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। यानी कि पैसा ये अपना छोड़ देती है किसके पास, लेखक की मां के पास, कि आप ही पैसा रख लो। क्या हुआ जी, नहीं चल रहा है क्या? वीडियो रुक गया है क्या? जल्दी से बताइए, वीडियो रुक गया है क्या? एक बार हाँ चाहे ना बोलिए जल्दी से। सारे बच्चे भाई एकदम चक्रव्यूह रच दिए।
नहीं जी, ठीक चल रहा है, चलिए ठीक चल रहा है। देखिए हम आपको क्या बता रहे हैं कि ये जो है ना मगम्मा जो है वो पैसा छोड़ देती है लेखक की मां के पास कि लीजिए माँ जी रख दीजिए। ये पैसा लेना चाहता था, ठगना चाहता था, ये लंपट आदमी था जी, इज्जत भी लूटना चाहता होगा, समझ गए ना। तो ये जो रगंपा है ये पैसा लेने के लिए पीछा कर रहा था। बाद में जा करके इसके बेटे को और इसके बहू को इसके बारे में पता चल जाता है कि मगम्मा का पीछा कर रहा है रगंपा पैसे के लिए, समझ गए ना। यानी कि मगम्मा के बहू बेटे को पता चल जाता है कि हमारी सास का पीछा कर रहा है पैसा ठगने के लिए रगंपा, जो गांव का एक नंबर लंपट आदमी है। थोड़ा सा वेट कर लीजिए ना, दस मिनट में खत्म हो जाएगा। तो ये प्यारे बच्चों इसका पीछा कर रहा था तो बहू बेटे को पता चल गया। अब बहू बेटे को ये लगने लगा, ये आभास हो गया कि कहीं ना कहीं जब हम अपनी सास का साथ छोड़ दिए ना तो गांव वाला फायदा उठा रहा है, और कहीं अगर पैसा छीन लिया तो पैसा हमरे ना नुकसान होगा जी। अगर सास पैसा रख ले है तो आज ना कल हमरे देगी, समझ गए। और अगर हम उसका साथ छोड़ दिए तो फिर गड़बड़ा जाएगा ना, वो पैसा जबरदस्ती छीन लेगा। तो इसलिए अब बहू बेटे को इस पर तरस आने लग गया था। अब सोचने लगा बहू बेटे, ये ये लड़का, उसका बेटा भी और उसकी बहू भी, दोनों सोचने लगी कि क्यों न किसी तरीके से सास को अपने में मिला लिया जाए, यानी कि साथ में कर लिया जाए, और साथ में कर लेंगे तो पैसवा बच जाएगा, कोई छीनेगा नहीं मगम्मा से, समझ गए ना। अब इसका दिमाग खुल गया था, अब इसका दोनों का दिमाग खुल गया था, समझ गए ना। तो अब सोचती है कि भाई इतना ज्यादा हम उसको प्रताड़ित किए हैं, इतना ज्यादा सताए हैं, तो ये कैसे आ जाएगी अपना मन से, नहीं ना आएगी। तो ये दोनों मिलकर के एक उपाय सोचती है। क्या उपाय सोचती है कि अपने बेटे को, यानी कि ये जो छोटा बच्चा है ना, इसको भेजती है अपने दादी के पास कि जाओ अपनी दादी के पास ही रहना, समझ गए ना। और परमानेंटली इसको अपने दादी के पास ही भेज देती है कि जाओ तुम अपने दादी के पास ही रहना, वहीं पर खाना, वहीं पर पीना, उन्हीं के साथ रहना, समझ गए। और कभी यह दादी के पास जाने नहीं देती थी। इसके पहले अगर ये दादी के पास जाता भी था ना, अगर ये दादी के पास जाता भी था तो ये दोनों मिलकर मना कर देता, अरे दादी के पास नहीं जाएगा तू, यहाँ घर में रहेगा ना टांग तोड़ देंगे, समझ गए ना। लेकिन अब चूंकि दादी को मनाने का बात था तो ये बेटे को अपना भेजती है कि जाओ दादी के पास ही रहना। और दादी का पोता से कितना प्यार होता है ये तो बताने की जरूरत नहीं है। और दादी आराम से अपने पोते के साथ रहती है, उसे दही खिलाती है, उसे दूध खिलाती है, मलाई खिलाती है, क्योंकि उसी का पोता था, समझ गए ना। तो पोता जो था अपने माँ बाप को छोड़ करके अब किसके पास आ गया था, दादी के पास आ गया था। पोता अपने माँ बाप को छोड़ करके दादी के पास आ गया था, ठीक है ना।
तो मंगम्मा कहती है कि हमारा बेटा, हमारा बहू तो हमारा साथ छोड़ दी, लेकिन ये बित्ते भर का छोड़ा जो है, ये बित्ते भर का जो छोकरा है, ये हमारा साथ नहीं छोड़ रहा है, ये हमारा पोता है। समझ गए ना? तो मंगम्मा को बहुत ज्यादा खुशी भी हुआ कि चलो भाई कम से कम हमारा पोता तो हमारे साथ आया। समझ गए, हमारा पोता तो कम से कम हमारे साथ आया। मंगम्मा को इस बात पर बहुत ज्यादा खुशी हुई। समझ गए ना? अब जब पोता जब साथ में रहने लगा तो धीरे धीरे पोता अपने घर पर आवाजाही शुरू कर दिया। मंगम्मा को भी लगा कि चलो भाई लगता है कि बहू को समझ में आ गया है, तब ना अपना बेटा को भेज रही है हमारे पास, नहीं तो इसे नहीं भेजती थी। अंत में जाकर के ये बहू और बेटा दोनों जाकर के अपनी माँ से यानी मंगम्मा से माफी मांगता है और मांगती है। बहू भी जाकर के बोलती है कि माँ जी हमसे गलती हो गया, उस दिन हम आपको बहुत बुरा भला कह दिए, उस दिन हमसे गलती हो गई, अगर तुम भी गुस्सा करके अगर, अगर इसी तरीके से रहोगी माँ तो कैसे काम चलेगा, तुम भी गुस्सा करके इसी तरीके से रहोगी तो कैसे काम चलेगा। यानी कि अब बहू और बेटी जो है, बहू और बेटा जो है, ये जा करके अपनी माँ से माफी मांगता है कि माँ जी गलती हो गया, माफ कर दीजिए हमें, अगर तुम भी हमसे गुस्से में रहोगी तो कैसे काम चलेगा, हम तुम्हारा बेटा है, हमें कृपया करके छोड़ दो, हमें कृपया करके माफ कर दो। समझ गए ना? सास को लगा कि चलो भाई समझ आ गया है तो क्या दिक्कत है, मान गई बात। बेचारी मंगम्मा तो सीधी सादी थी, बात मान गई बहू बेटे का, बोली ठीक है चलो तुम्हारे साथ रहते हैं। ये बोली क्या, <coughs> बहू क्या बोली कि देखिए माँ जी, अब तो माँ जी माँ जी होने लगा, अब एकदम माँ जी माँ जी कह करके बुलाने लगी। समझ गए ना? पहले से तो एकदम भाई लड़ाई था, छत्तीस का आंकड़ा था, लेकिन अब माँ जी माँ जी कह करके बुलाने लगी और बोली कि देखिए माँ जी <coughs> आप बूढ़ी हो चुकी हैं, आपका उम्र ज्यादा हो चुका है, आप डेली दही बेचने के लिए धूप में जाती हैं, ये अच्छी बात नहीं है। अब आपके बदले ना हम दही बेचने के लिए जाया करेंगे, अब आपके बदले हम दही बेचने के लिए जाया करेंगे। देखिए जो काम तलवार से नहीं हो सकता है वो काम प्यार से हो सकता है। समझ गए ना? जो काम तलवार से नहीं हो सकता है वो काम प्यार से हो सकता है। अगर प्यार से दोनों गई तो बताइए, मंगम्मा ना इसको दही वाला बिजनेस भी इसको दे दी, अभी तक नहीं दी थी, लेकिन जब प्यार से बोली तो कही कि ठीक है भाई जाओ तुम ही दही बेचो, हमें क्या दिक्कत है, हमको बस दो टाइम का खाना चाहिए, हमको खाना दे दो, आराम से तुम दही बेचो। लेकिन कभी-कभी हम भी जाया करेंगे दही बेचने के लिए, क्योंकि हमें भी कभी-कभी बैठा बैठा मन नहीं लगेगा, तो उस दिन हम चल जाएंगे दही बेचने के लिए। ये बहू बोलती है कि ठीक है माँ जी, जब आपका मन करे आप चल जाइएगा, ऐसे डेली हम जाएंगे। समझ गए ना, ताकि आपको अब आराम हो। यानी कि अब डेली दही बेचने के लिए कौन जाया करती थी? बहू जाया करती थी, ठीक है ना।
अब डेली दही बेचने के लिए कौन जाने लगी? उसकी बहू नजम्मा जाने लगी। समझ गए? मगम्मा की बहू नजम्मा अब दही बेचने के लिए जाने लगी और कभी कभी मगम्मा भी चल जाती थी। यानी कि अब जो है वो नजम्मा, मगम्मा, मगम्मा का बेटा, बहू, पोता सब अब साथ में एक साथ मिलजुल करके रहने लगा था। समझ गए ना? अब समझ आ गया था सबको कि नहीं भाई हमसे गलती हुआ, तो अब सबको समझ आ गया था, अब सब एक साथ मिल करके अच्छे से रहने लगी। ठीक है, जब सब मिल करके अच्छे से रहने लगी तो अब दही बेचने के लिए कौन जाती थी? मगम्मा जाती थी अब दही बेचने, ये नजम्मा उसकी बहू। अब उसकी बहू जाती थी तो उसकी बहू भी जाती थी किसके पास? लेखक की मां के पास। अब उसकी बहू भी लेखक के मां के पास जाती थी। अब लेखक की मां को लगा कि पहले तो भाई सास आती थी, अब उसकी बहू आती है, तो उसको लगा कि पहले तो सास का बात सुनते थे, अब उसका बहू का जरा बात सुन लेते हैं कि क्या सचमुच में ऐसा था ही भाई, क्या सचमुच में वो इतनी खराब है। तो लेखक की मां इससे पूछती है कि अच्छा सचमुच में तुम अपनी सास को परेशान करती हो, क्यों ऐसा करती हो, वो बुजुर्ग महिला है, इस प्रकार के क्यों करती हो, बताओ, अपने बेटे को क्यों इतना मारती हो? तो वो बोली कि देखिए माँ जी, मारना प्यार करना तो चलता रहता है, मारना प्यार करना तो त, क्या चलता रहता है। अगर वो बदमाशी ना करेगा और अगर वो, अगर वो बदमाशी करेगा और अगर हम उसे बदमाशी पर पीटे भी ना तो वो बाद में जाकर के बिगड़ जाएगा ना। हमारा क्या इतना भी अधिकार नहीं है कि अगर हमारा बेटा बदमाशी करे तो हम उसे मारें? हमारा बेटा बदमाशी किया था, हम उसे पीटे थे और इसी बात को लेकर के मगम्मा हमसे लड़ गई थी, हमारी सास हमसे लड़ गई थी। तो क्या हमारा इतना भी अधिकार नहीं है कि अगर हमारा बेटा कोई बदमाशी करे तो हम उसे पीटे हैं? और दूसरी बात, जहां तक है मगम्मा से अलग रहने का, तो कौन चाहता है कि हम मगम्मा से अलग रहें? लेकिन थोड़ा नोक झोंक हो गया था, थोड़ा बात विवाद हो गया था, अब सब कुछ सुलह हो गया है, अब सब कुछ अच्छा हो गया है, ठीक है ना। वो बताती है कि पोता अपने आप दादी के पास नहीं गया था, हम ही लोग भेजे थे, वो हमसे मिलने के लिए नहीं आई थी, हम ही मिलने के लिए गए थे, हम ही लोग अपने गलती का प्रायश्चित किए हैं। यानी कुल मिलाकर के अब सब मिलकर के साथ में रहना शुरू कर दिए, समझ गए? एक साथ मिल करके मिलजुल करके रहना शुरू कर दिए, समझ गए ना? सारे बच्चे समझ गए? हाँ। अब खुशी खुशी मगम्मा भी रह रही है और मगम्मा को खुशी खुशी उसका बेटा और उसकी बहू रख भी रही है, समझ गए ना? तो यही कहानी है, समझ गए ना? यही कहानी है जिसका नाम है दही वाली मगम्मा। यही कहानी है जिसका नाम है दही वाली मगम्मा। जल्दी से बताइए प्यारे बच्चों, ये कहानी आपको कैसा लगा? और अब हम लोग इस कहानी के, प्यारे बच्चों, अब इस कहानी के हम लोग प्रश्न उत्तर को देखेंगे। अब इस कहानी में पांच प्रश्न दिया गया है जिसका उत्तर हम आपको लगे हाथ बता ही देते हैं।
क्या कहा गया है? पहला नंबर क्वेश्चन। आज देखिए आपको हम उत्तर बता देते हैं। आज प्यारे बच्चों लेट से थोड़ा क्लास होगा अंग्रेजी वाला, आज नौ बजे वाला क्लास बंद कर देंगे। नौ बजे वाला क्लास प्यारे बच्चों ऐसे भी आपका सोमवार से ही चलेगा, क्योंकि अभी आपको पता है हम पटना से क्लास ले रहे हैं, समझ गए ना। हम पटना में हैं किसी कारण से, और किसी कारण से हम पटना आए हुए थे, तो इसलिए नौ बजे वाला क्लास नहीं ले पाएंगे, यही वाला क्लास लंबा हो जाएगा, तो नौ बजे वाला क्लास नहीं ले पाएंगे और अंग्रेजी का क्लास आज लंबे समय तक चल जाएगा, ठीक है ना। चलिए पहला नंबर प्रश्न कह रहा है कि मंगम्मा का अपनी बहू के साथ किस बात को लेकर के विवाद था। क्या कह रहा है? मंगम्मा का अपनी बहू के साथ किस बात को लेकर के विवाद था? तो जवाब में हम लोग लिखेंगे कि मंगम्मा का अपनी बहू के साथ अधिकार को लेकर के विवाद था। बताए थे ना, अधिकार को लेकर के विवाद था। वो वह चाहती थी कि उसका अधिकार पूरे घर में हो, चाहे उसका बेटा हो या पोता या बहू। एक दिन की बात है कि उसकी बहू जब पोते को किसी कारणवश पीट रही थी तो मंगम्मा ने जब अपना अधिकार दिखाया तो दोनों के बीच में क्या हो गया? विवाद हो गया। यानी कि मंगम्मा और उसकी बहू के बीच अधिकार को लेकर के विवाद था, ध्यान रखिएगा। दूसरा नंबर क्वेश्चन है कि रगंपा कौन था और वह मंगम्मा से क्या चाहता था? तो रगंपा गांव का एक जुआरी आदमी था, गांव का एक लंपट आदमी था, गांव का एक शैतान आदमी था, जो कि मंगम्मा से पैसा चाहता था, पैसा ठगना चाहता था, उसकी इज्जत लूटना चाहता था, समझ गए ना। तो लिखेंगे हम लोग कि रगंपा गांव का एक जुआरी आदमी था, बड़ी शौकीन तबीयत का था, और जब उसे पता चला कि मंगम्मा बेटे से अलग रहने लगी है तो वह पैसे के लिए मंगम्मा के पीछे पड़ गया। एक दिन उससे हाल चाल पूछा और अमराई के पीछे रोक करके, अमराई का कुआं जो बताए थे ना, अमराई के कुआं के पीछे रोक करके बाह पकड़ ली और कहा कि जरा बैठो मंगम्मा, जल्दी क्या है। दरअसल रगंपा लालची और लंपट दोनों था, समझ गए ना। रगंपा लालची भी था और लंपट ये दोनों था। चलिए आगे बढ़ते हैं। तीसरा नंबर प्रश्न क्या कह रहा है? बहू ने सास को मनाने के लिए कौन सा तरीका अपनाया? बहू ने अपने सास को मनाने के लिए कौन सा तरीका अपनाया? तो अपने बेटे को भेजा था ना, तो यही लिख देंगे कि बहू ने सास को मनाने के लिए अपने बेटे का सहारा लिया। बहू ने अपने बेटे को सिखा करके सास के पास भेज दिया और पोता कहने लगा कि मैं भी तुम्हारे साथ बेंगलुरु जाऊंगा, कह करके जीत पकड़ लिया और मंगम्मा से संभव नहीं था। इस पर बेटे और बहू ने मंगम्मा को मना करके सब कुछ उससे खुशी खुशी लेकर के साथ रहने लगे। एकदम प्यारे बच्चों कहानी समझ चुके हैं तो प्रश्न का जवाब खुद से लिख सकते हैं। चौथा है कि इस कहानी का कथावाचक कौन है, उसका परिचय दीजिए। तो इस कहानी का कथावाचक कौन है? लेखक की मां है ना, यानी जो इस कहानी के लेखक है उसकी मां है ना। आपको बताया था ना कि लेखक की मां के साथ बातचीत होता था और इस कहानी को कहने वाले भी वही हैं। तो लिखेंगे कि इस कहानी का कथावाचक कौन है? लेखक की मां है। लेखक की मां प्रस्तुत कहानी का द्वितीय केंद्रीय चरित्र है। कहानी की कथा वस्तु लेखक की मां के द्वारा ताना वाना बुना गया है। मंगम्मा जब दही बेचने के लिए आती है तो लेखक के घर से ही होकर के आती है और दही कुछ ना कुछ बेचकर जाती है। धीरे धीरे मंगम्मा और लेखक की मां में घनिष्ठता बढ़ी चली गई। मंगम्मा की बातें सुनते सुनते लेखक की मां का हृदय क्या हो जाता है?
द्रवित हो जाता है। तो ये सब तो आपको पहले से पता है। और सबसे अंत में है प्यारे बच्चों कि मंगम्मा का चरित्र चित्रण कीजिए। नहीं, इसके बाद एक और प्रश्न है, एक और प्रश्न है, मंगम्मा का चरित्र चित्रण कीजिए। तो चरित्र चित्रण कैसे करेंगे? मंगम्मा के बारे में हम लोग सब कुछ लिख देंगे। तो लिखेंगे कि मंगम्मा इस कहानी की प्रमुख पात्र है, यानी कि प्रमुख नायिका है, जो ग्रामीण क्षेत्र में रहने वाली एक आम महिला को पान सुपारी भी खाती है, यानी कि गांव में रहने वाली एक महिला की तरह है। उसका गांव का नाम वेंकटपुर है। मंगम्मा अपने गांव के पास के शहर में दही बेचने का काम करती है। उसका एक बेटा, एक पोता और एक बहू है, पर पति नहीं था। मंगम्मा अपने परिवार पर अधिकार जमाना चाहती थी, इसी कारण उसका अपने बहू के साथ झगड़ा हुआ था। झगड़ा का कारण पोता बना और बहू और बेटे ने उसे अपने से अलग कर दिया था। मंगम्मा के अलग हो जाने के बाद गांव के जुआरी और शौकीन तबीयत का व्यक्ति रगम्पा के द्वारा उसे तंग किया जाता है, लेकिन कुछ समय बाद ही बहू द्वारा एक चाल चली जाती है जिसमें बहू ने सास को मनाने का तरीका अपनाती है और फिर से मंगम्मा अपने परिवार के साथ खुशी खुशी रहने लगती है। तो इस तरीके से प्रश्न का जवाब लिख देंगे उसी चीज को। और सबसे लास्ट में है प्यारे बच्चों कि कहानी का सारांश प्रस्तुत करें। सारांश ये प्यारे बच्चों आठ नंबर का पूछता है, तो कहानी का सारांश पूछ रहा है तो हम लोग कहानी का सारांश बता देंगे, समझ गए ना। लंपट मतलब होता है बड़ा खराब आदमी, समझ गए ना, एक नंबर लफुआ आदमी, उसी को लंपट कहते हैं। कह रहा है कि कहानी का सारांश प्रस्तुत करिए, तो कैसे करेंगे? लिखेंगे प्रस्तुत कहानी कन्नड़ कहानियां नेशनल बुक ट्रस्ट इंडिया से ली गई है। इस कहानी का अनुवाद बी आर नारायण ने किया है। इस कहानी का प्रमुख केंद्रीय चरित्र मंगम्मा और द्वितीय चरित्र लेखक की मां है। यह कहानी सास और बहू के बीच अधिकार को लेकर के लिखा गया है। इस कहानी में शहर और गांव दोनों को शामिल किया गया है। इस कहानी में शहर और गांव दोनों को शामिल किया गया है। इस कहानी का नायिका कौन है? मंगम्मा है, तो विलेन उसकी बहू नजम्मा है। इसका, इस, इस कहानी में लेखक की मां कथावाचक के साथ साथ बीच बचाव का काम भी करती है। यानी कि जो लेखक की मां है वो समझाती भी है मंगम्मा को कि देखो मंगम्मा, अपने बहू के साथ मिलजुल करके रहो, इस प्रकार का बात करने से कोई फायदा नहीं है। सास बहू में झगड़े अधिकार, झगड़े अधिकार को लेकर के शुरू होती है और प्यार से अधिकार प्र-, क्या प्राप्त करके खत्म भी हो जाता है। प्यार से अधिकार भी वो दे देती है ना। कहा जाता है कि प्यार से मांगो तो भाई कोई भी कुछ भी देने के लिए, दुनिया देने के लिए तैयार हो जाए कोई, समझ गए ना। तो प्यार से वो अधिकार मांगे तो मंगम्मा पूरा अधिकार भी सौंप देती है। इस कहानी में पानी में खड़े बच्चे का पांव खींचने वाला मगरमच्छ की सी दशा बहू की है, ऊपर से बांह पकड़ करके बचाने की दशा मां की है। बीच में बच्चे की चेष्टा करने वाले को कष्ट होता है। गांव में यह बात दही बेचने वाली मंगम्मा के घर में है तो शहर में दही लेने वाली मंगम्मा के घर में भी। यह नाटक चलता ही रहता है, इसका कोई अंत नहीं है। तो शॉर्टकट में हम लोग एक सारांश लिख देंगे या फिर अपने मन से भी एक छोटा सा कहानी को ना शॉर्टकट में बना करके लिख दीजिए, वो कहानी का सारांश हो जाएगा। समझ गए?
समझ गए ना? ये कहानी का क्या हो जाएगा? सारांश हो जाएगा। तो ये प्यारे बच्चों छह चैप्टर क्या ये छह प्रश्न था, छह प्रश्न का जवाब बता दिए, यानी कि varnika का आपका पहला नंबर चैप्टर अब समाप्त हो गया। varnika में टोटल पांच चैप्टर है प्यारे बच्चों, अगर ध्यान से देखेंगे तो varnika में टोटल कितना चैप्टर है, देखिए पांच चैप्टर है। और ये पांचों चैप्टर ना हम आपको बारी बारी से पढ़ा देंगे, जिसमें पहला नंबर चैप्टर तो हम आपका समाप्त कर चुके हैं, पहला नंबर चैप्टर आपका समाप्त कर चुके हैं। तो जल्दी से एक बार आप लोग बता दीजिए बाबू कमेंट में कि आपको ये कहानी कैसा लगा, पढ़ाने का तरीका कैसा लगा। कहानी तो बढ़िया था ही, कहानी तो बढ़िया था ही, पढ़ाने का तरीका कैसा लगा प्यारे बच्चों, आप हमें ये बताइए। कहानी तो बढ़िया था, ऑब्वियस सी बात है, बढ़िया था, समझ गए ना। कहानी को कोई बुरा नहीं कह सकता, इतना बढ़िया कहानी था, समझ गए ना। सब कुछ दिखाया गया है इस कहानी में। तो आप हमें कृपया ये बताइए कि ये कहानी किस तरीके से, जिस तरीके से हम आपको बताए, ये पढ़ाने का, कहानी समझाने का तरीका आपको कैसा लगा प्यारे बच्चों, जिस तरीके से हम आपको बताए, अच्छा लगा? हम जिस तरीके से बताए ये कहानी आपको अच्छा लगा ना? बहुत अच्छा लगा। तो चलिए प्यारे बच्चों, अब आज इस कहानी को यहीं पे समाप्त किया जाता है। बाकी साढ़े आठ बजे से आपका क्लास चलेगा, ठीक है, साढ़े आठ बजे से आपका ये क्लास चलेगा अंग्रेजी वाला, वहां पर आप लोग अंग्रेजी का क्लास कर लीजिएगा, ओके। तो चलिए अब इस कहानी को हम यहीं पे समाप्त करते हैं my dear, ठीक है। और बहुत अच्छे तरीके से आपका, आपको समझ में आ गया है, आपका कमेंट देख करके हमें ऐसा लग रहा है। उसी तरीके से बाकी भी पूरा कहानी हम आपको कंप्लीट करवा देंगे, ठीक है ना। तो पूरा प्रश्न उत्तर भी करवा दिए। मिलते हैं प्यारे बच्चों हम आपसे अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।